नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि मेतासोन प्लस क्रीम का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है Metasone Plus Cream को कैसे लगाना चाहिए और Metasone Plus Cream की वजह से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Metasone Plus Cream को लगाते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में Metasone Plus Cream को लगाना रेकमें देड नहीं होता है Metasone Plus Cream का उपयोग चेहरे पर दाग, धबों, निशान वजाईयों को हटाने के लिए किया जाता है। आखों के नीचे काले घेरे होने पर यानि Dark Circles होने पर भी Metasone Plus Cream का उपयोग किया जाता है। Metasone Plus Cream तवचा पर दाग, धबों और Dark Spots को हटा कर तवचा के रंग को साफ वगोरा करती है। इसके अलावा Dermatitis और मेलाजमा की समस्या होने पर भी Metasone Plus Cream का उपयोग किया जाता है। मेलाजमा होने पर तवचा पर काले रंग के पैच हो जाते हैं, जो शरीर में हार्मोनल बदलाव या सूरज की धूप की वजह से भी हो सकते हैं। मेलाजमा की समस्या सबसे ज्यादा महिलाओं में होती हैं, लेकिन मेलाजमा की समस्या पुरुशों में भी हो सकती हैं। मेटा सोन प्लस क्रीम का उपयोग महिलाएं, वपुरुष दोनों ही कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो खृपया वीडियो को लाइक करना नह भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि मेटा सोन प्लस क्रीम को कैसे लगाना रेकमेंडेड होता है। साबुन की मदद से भी धो सकते हैं। और उसके बाद आपको अपने हाथों और चेहरे को एक साफ कपड़े की मदद से साफ कर लेना चाहिए। और चेहरे को कम से कम 10 मिनट अच्छी तरह सुखाने के बाद मेटा सोन प्लस क्रीम की एक पतली लेयर चेहरे के प्रभावित एरिया पर लगानी चाहिए। मेटा सोन प्लस क्रीम को एक उंगली की मदद से हलके हाथ से फैला कर लगाना चाहिए। और मेटा सोन प्लस क्रीम को ज्यादा रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए। मेटासोन प्लस क्रीम को आख, मुह और नाख के किनारों के पास लगाना रेकमेंदेड नहीं होता है. इसलिए मेटासोन प्लस क्रीम को आख, मुह और नाख के किनारों के पास नहीं लगाना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि मेटासोन प्लस क्रीम को लगाते समय क्या-क्या स सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में मेटा सोन प्लस क्रीम को लगाना रेकमेंदेड नहीं होता है जब तक आप मेटा सोन प्लस क्रीम को लगा रहे हैं तब तक आपको दिन के समय में सूरज की धूप में जाने से बचना चाहिए क्योंकि मेटा सोन प्लस क्रीम की वजह से तवचा धूप के प्रती बहुत ज्यादा समवेदनशील हो जाती है और जिसकी वजह से संबर्ण होने का रिस्क अधिक हो जाता है अगर आपको किसी कारणवश धूप में जाना भी पड़ता है तो आपको सूरज की धूप में जाने से पहले अपने चेहरे पर संस क्रीम लोशन को लगाना चाहिए या आप धूप से बचाव करने के लिए अंब्रेला यानी छत्ते का भी प्रियोग कर सकते हैं मेटा सोन प्लस क्रीम को केवल रात के समय ही लगाना रेकमेंदेड है इसलिए आपको मेटा सोन प्लस क्रीम को दिन के समय में नहीं लगाना चा नहीं लगाना चाहिए, त्वचा पर कोई इंफेक्शन होने पर या त्वचा पर कोई घाव होने पर मेतासोन प्लस क्रीम को घाव के ऊपर या घाव के आसपास नहीं लगाना चाहिए, बार बार या लंबे समय तक आपको मेतासोन प्लस क्रीम को आखों के नीचे या आखों क के आसपास नहीं लगाना चाहिए यह क्योंकि मेटासॉन प्लस क्रीम के अंदर स्टेरोइड्स होता है। मेटासौन प्लस क्रीम को बार बार या लंबे समय तक आखों के नीचे लगाने से आखों में कैटरिक्ट या ग्लूकोमा हो सकता है। आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है। अब हम डिसकस करेंगे की Metason Plus Cream की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। Metason Plus Cream की वजह से त्वचा में जलर, खुझली या लालपन हो सकता है। अगर आपको Metasone Plus Cream को लगाने के बाद त्वचा में लाल पर जलन या खुजली ज्यादा होती है या लंबे समय तक बनी रहती है तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए. Metasone Plus Cream का उपयोग लंबे समय तक यानि कई महीनों तक करने से त्वचा पतली हो सकती है और त्वचा का कलर डार्क भी हो सकता है इसलिए बार बार बिना डॉक्टर की सलाह के Metasone Plus Cream को नहीं लगाना चाहिए और Metasone Plus Cream को केवर उतने समय तक ही लगाना चाहिए जितने समय के लि को लगाने के बाद त्वचा की एक पतली लेयर पपड़ी बनकर उतर सकती है और Metasone Plus Cream को लगाने के बाद त्वचा में अस्थाई तोर पर सूखापन हो सकता है अगर आपको त्वचा में सूखापन ज्यादा होता है तो आपको सुभा उठने के बाद अपने चेहरे को खुजली और जलन ज्यादा नहों अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं Metasone Plus Cream को लगा सकती है या नहीं प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए मेतासोन प्लस क्रीम का उपयोग करना रेकमेंडेड नहीं है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को मेटासोन प्लस क्रीम को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को मेटासोन प्लस क्रीम को नहीं लग चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना